क्या पढ़ाई में आपको आते हैं डाउट्स? तो इन डाउट्स को क्लियर करो पांच सेकंड में डाउटनट ऐप के साथ। बस अपने सवाल की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, Chemistry, Maths या Biology का हो, या C B S E board, U P, Bihar या अन्य किसी स्टेट बोर्ड का, चाहे कक्षा छह से बारहवीं I I T J E E NEET का सवाल हो, सभी सवालों के वीडियो सॉल्यूशन आपको पांच सेकंड में मिल जाएंगे, वो भी डाउटनट ऐप के साथ। और साथ ही यहाँ पर चल रही है इंडिया की number one daily live classes, जहाँ पर चाहे आपका सब्जेक्ट हिंदी हो या इंग्लिश हो, फुल कोर्स आपको यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है। तो जल्दी ज्वाइन करो डाउटनट ऐप के साथ।
pyar ka inteqam पार्ट फोर आपने अभी तक देखा। काजल के पिताजी अर्जुन को गोली मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो गोली अर्जुन को ना लगकर काजल को ही लग जाती है, जिससे काजल की मौत हो जाती है और अर्जुन वहां से भाग जाता है। जब अर्जुन वहां से भागता है तो काजल के पिताजी उसका पीछा करने के लिए पीछे गुंडे भेजते हैं। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। अरे यार जल्दी कहीं पे छिप जाता हूँ, वो साले गुंडे मेरा पीछा कर रहे हैं, अगर उन्होंने पकड़ लिया तो वो मुझे मार डालेंगे। अरे फायरिंग भी हो रही है, जल्दी यहाँ कहीं पे छिप जाता हूँ। ऐसा करता हूँ इस पाइप के अंदर छिप जाता हूँ, वरना वो गुंडे मुझे पकड़ लेंगे। वो मेरा पीछा कर रहे हैं, यहीं पे छिप जाता हूँ। जब वो आगे निकलेंगे तो मैं यहाँ से ये ऐसा करूँगा, मेरे दोस्त के पास चला जाऊँगा।
काजल बेटा, मैं छोड़ूंगा नहीं उस कमीने को, उसके वजह से तेरी जान गई। मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, नहीं छोड़ूंगा उसे।
लगता है वो आगे मुझे ढूंढते ढूंढते यहीं पे छिपा। ये जा रहे जा रहे जा रहे, चले जाओ। इनके जाने के बाद मैं यहाँ से अपने दोस्त के पास चला जाऊंगा। जाने दो इनको, जाओ जाओ कमीनो, तुम्हें तुम्हें मिलूंगा नहीं। जाओ आगे जाकर ढूंढो मुझे, नहीं मिलूंगा मैं तुम्हें। हा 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 हा।
तड़पा तड़पा के मारूंगा उस कमीने को मैं काजल।
लगता है थक गए मुझे ढूंढते ढूंढते। इन कमीनों को क्या पता मैं तो बस यहीं पे छिपा हुआ हूँ इस पाइप के अंदर। जाओ जाओ, चलो चले गए। अब मैं मेरे दोस्त के यहाँ चला जाता हूँ। बाल बाल बच गया कमीनों से, लेकिन मुझे तो लगता है काजल नहीं बची होगी। गोली लगने के बाद वो तो मर चुकी होगी। कोई बात नहीं, मैं तो बच गया कम से कम। चलो मैं मेरे दोस्त के घर चलता हूँ, यहाँ से बच कर निकल जाता हूँ।
काजल बेटा, तुम्हारी माँ को क्या जवाब दूंगा मैं कि मैं उस लड़के को गोली मार रहा था और तुझे लग गई। हाँ लो आ गए, लगता है उसे पकड़ लिया। अरे पकड़ लिया क्या उस कमीने को? हाँ आ गया क्या वो हाथ? कहाँ है वो, बताओ मुझे। उस कमीने को मैं तड़पा तड़पा के मारूंगा, पकड़ के लेकर आ गए ना उसे। हाँ अरे बोलो ना, कहाँ है वो कमीना? कहीं दिखाई क्यों नहीं दे रहा? पकड़ के नहीं लाए उसे? हाँ
बस बस, हमने उसे बहुत ढूंढा लेकिन वो हमें नहीं मिला बॉस। पता नहीं कहाँ छिप गया साला कुत्ते का पिल्ला।
क्या कमीनो, तुम्हें वो एक लड़का नहीं मिला? तुम सब क्या करने गए थे? उसे ढूंढने गए थे या फिर ऐसे टहलने गए थे? हाँ कमीने कहीं के, आखिर बचकर जाएगा तो जाएगा कहाँ मुझसे? छोड़ूंगा नहीं मैं उस कमीने को। चलो अभी तो हम सब घर पे चलते हैं, हवेली चलो, बैठो गाड़ी में, फिर वहां से प्लान बनाऊंगा कुछ। उस कमीने को मैं छोड़ूंगा नहीं। चलो सब हवेली।
बताइए ना मुझे, क्या हुआ काजल को? कहाँ छोड़ के आ गए आप मेरी बेटी को? कहाँ है काजल? बताइए मुझे, आप मुझसे कुछ छिपा रहे हो। कहाँ गई मेरी बेटी काजल? क्या हुआ काजल को? बताइए मुझे प्लीज, बताइए ना।
अब मैं क्या बोलूं तुम्हें कांता, हमारी बेटी काजल अब इस दुनिया में नहीं रही। उस कमीने लड़के की वजह से काजल को खोना पड़ गया मुझे। मैं उस कमीने को छोड़ूंगा नहीं, मैं उस कमीने को ढूंढ कर मारूंगा। वो मुझे हॉस्पिटल में ही मिलेगा, उसी के माँ बाप के पास। मैं उस कमीने को छोड़ूंगा नहीं, मैं हॉस्पिटल में जाऊंगा और उसके माँ बाप को और उसे मार दूंगा।
डॉक्टर साहब, मेरी बीवी कब तक ठीक हो जाएगी? कुछ कह नहीं सकते क्योंकि बेटे की मौत का बहुत गहरा सदमा लगा इनको।
छोड़ना मत किसी भी कमीने को, भून देना जो भी सामने आए। बदला लेकर रहूंगा मैं मेरी बेटी की मौत का।
अरे रुको रुको, कहाँ जा रहे हो? हॉस्पिटल में हथियार नहीं।
अबे हट तेरी माँ का, आया बड़ा हमें रोकने वाला। चलो अंदर, जो भी मिले रास्ते में भून दो साले को, अगर कोई भी हमको छेड़ने की कोशिश करे। छोड़ूंगा नहीं मैं किसी को भी।
अरे अरे आप लोग कहाँ जा रहे हो? ऊपर ऊपर जाना मना है, ऊपर पेशेंट्स है।
अबे साले तू रोकेगी हमें ऊपर जाने से? कमीनी कहेगी मर गई। चलो रे आ जाओ ऊपर, छोड़ूंगा नहीं मैं उस कमीने के माँ बाप को। कहाँ है वो? अच्छा तो यहाँ पर है। हाँ
अरे कौन हो आप लोग? आपको पता नहीं हॉस्पिटल में हथियार लेकर आना मना है?
चुप हो जा बे लड़की, और मुझे बता, ये है ना राहुल और अर्जुन के माता पिता? हाँ
हाँ सर, यही है अर्जुन और राहुल के माता पिता, लेकिन आप हथियार लेकर हॉस्पिटल में नहीं आ सकते, ये कानून के खिलाफ है। आप यहाँ से चले जाइए सर।
<laughs> कानून मेरे सामने घुटने टेकता है और दो कौड़ी के डॉक्टर तू मुझे जाने की बोल रहा है साले। ये खा गोली और तू पहुंच जा ऊपर। <laughs> मर गया कमीना कहीं का। अब मैं तुम तीनों को भी नहीं छोड़ूंगा, भून दूंगा तीनों को।
नहीं नहीं, आप ऐसा मत कीजिए, मैंने आपका क्या बिगाड़ा? मेरे हस्बैंड घर पे मेरा वेट कर रहे होंगे, प्लीज मुझे जाने दीजिए।
नहीं छोड़ूंगा किसी को, बदला लेकर रहूंगा। तू ही है ना उन दोनों लड़कों का बाप और उसकी माँ वो लेटी हुई ना पीछे। नहीं छोड़ूंगा किसी को। लड़की तू भी मरेगी, खा गोली। <laughs> तू भी खा। <laughs> मर गए दोनों। और अब तुम दोनों मार दो इस औरत को जो लेटी हुई है, बचनी नहीं चाहिए कामिनी, मार दो इसे। ये उन दोनों की माँ है ना। <laughs> मर गई ये भी, हो गया बदला पूरा। ये तो मारे गए, अब वो लड़का मिल जाए बस मुझे, उसको भी नहीं छोड़ूंगा, ढूंढ कर मारूंगा मैं उस कमीने को, उसकी तलाश जारी रखो। हा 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 हा। अब चलो हवेली, जब उस कमीने को पता चलेगा उसके माँ बाप मारे गए तो ऑटोमेटिक मेरे पास आएगा। जब कमीना मेरे पास आएगा तो साले को तड़पा तड़पा के मारूंगा मैं उस कमीने को।
आज की ब्रेकिंग न्यूज, हॉस्पिटल में हुआ हमला, दो बुजुर्गों और हॉस्पिटल कर्मचारियों को मार दिया गया। क्या ये क्या किया उस कमीने ने? उस काजल के बाप ने मेरे माँ बाप को मार डाला। नहीं, ये क्यों किया उस कमीने ने? मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, मैं उस कमीने को नहीं छोड़ूंगा, मैं मार डालूंगा उस कमीने को उसके घर में घुस के।
ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया उस गुप्ता के बच्चे ने तेरे माँ बाप को मारकर। अर्जुन इधर आ और उठा ये हथियार और उस कमीने के घर में घुसकर ही उसे मारना। मेरे दोस्त मैं तेरे साथ हूँ, बचना नहीं चाहिए वो कमीना गुप्ता का बच्चा।
अब नहीं छोड़ूंगा मैं उसे, उसने मेरी पूरी फैमिली को मार डाला। मैं उसके घर में घुस के उसको मारूंगा, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चली जाए, छोड़ूंगा नहीं मैं उस कमीने को। मेरे दोस्त मैं चलता हूँ उसे मारने के लिए, नहीं छोड़ूंगा मैं उसे जिंदा। तो लो ये आ गया उसका घर, नहीं छोड़ूंगा मैं उस गुप्ता के बच्चे को, जो भी आएगा सामने भून दूंगा सबको। मेरी माँ बाप की मौत का बदला मैं लेकर रहूंगा, मेरे भाई की मौत का बदला मैं लेकर रहूंगा इस कमीने से। गुप्ता कहाँ है साले, बाहर निकल, नहीं छोड़ूंगा मैं किसी को भी। आ जाओ सामने जिसको भी मरना है। गुप्ता के बच्चे कहाँ छिप के बैठा है, बाहर निकल, तुझे नहीं छोड़ूंगा मैं, मार दूंगा तुझे, बाहर निकल कमीने।
अबे कौन है बे साले, हमारे आदमी को मारा, पकड़ लो इसे, हाँ पकड़ लो इसे कमीने को।
हा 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 हा, हा हा, आखिर खुद ही फंस गई मछली कांटे में आकर। हा हा हा, मुझे पता था तू कमीने जरूर आएगा। हा हा हा, तेरे माँ बाप को जो मार दिया मैंने। हा हा हा, अब तू भी मरेगा कमीने। मेरी बेटी मरी थी ना तेरी वजह से, अब तू भी नहीं बचेगा कमीने।
गुप्ता, तुझे मारना था तो मुझे मारता ना, मेरे माँ बाप को क्यों मारा कमीने तूने? क्यों मारा मेरे माँ बाप को? उन्होंने क्या बिगाड़ा था तुम्हारा? क्यों मारा तूने उनको?
बदला बदला लेना था मुझे मेरी बेटी की मौत का, इसलिए मैंने तेरे माँ बाप को मार डाला। अब जब मैं तुझे मार दूंगा तब मेरा बदला पूरा होगा कमीने। अब तू भी नहीं बचेगा मेरे हाथों से। तड़पा तड़पा के कुत्ते की मौत मारूंगा मैं लड़के तुझे, तू भी नहीं बचेगा मेरे हाथों से। हा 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 हा।
वाह रे गुप्ता वाह, क्या प्लान बनाया तूने मुझे मारने का।
हा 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 हा। लड़के, इसीलिए तो मैंने तेरे माँ बाप को हॉस्पिटल में घुस के मारा ताकि तू मेरे पास मरने के लिए आए। अब तू भी मरेगा तड़प तड़प के, बहुत बुरी तरीके से मरेगा कमीने। मारो रे साले इस कमीने को तड़पा तड़पा कर। हा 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 हा। अरे ये क्या हो रहा है? अबे ये धुआं कहाँ से हो रहा? कुछ दिखाई नहीं दे रहा। अरे ये धुआं कहाँ से हो रहा है? अरे मार दो इस कमीने को, बचकर भाग ना जाए। मारो साले को, मारो, बचकर भाग ना जाए। अरे कहाँ चला गया वो? अबे वहां क्या गोली मार रहे हो? पीछे देखो वो खड़ा है। अबे अंधो पीछे देखो, वो रहा, वो भाग गया उधर।
अबे गुप्ता देख, तेरे आदमी किसे मार रहे हैं, मैं तो यहाँ पर खड़ा हूँ। हा हा हा।
अबे कमीनो भाग रहा है वो, पकड़ो उसे, बचकर जाने ना पाए। पकड़ो उसे कमीने को। अबे सालो बचकर भाग गया वो, तुम यहाँ पर खड़े खड़े क्या कर रहे हो सब?
अर्जुन, मेरे पास एक प्लान है इन सबको मारने का।
चलो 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 जल्दी चलो, वो कमीने बचकर जाना नहीं चाहिए, पकड़ के मार देंगे उन्हें।
सुन अर्जुन, मेरे पास एक प्लान है उन सभी कमीनों को मारने के लिए। उतर तू गाड़ी से, मैं गाड़ी यहाँ बीच रास्ते में खड़ी कर देता हूँ, यहीं से आएंगे ना वो सब। सुन अर्जुन, इधर आ, तू इस पूरे रास्ते में लैंड माइन लगा दे और वो जब आएंगे तो हम यहाँ पे गाड़ी के पास ही खड़े रहेंगे बीच रास्ते में। हम दोनों को देखकर वो हमारे ऊपर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश करेंगे, लेकिन उनको क्या पता रास्ते में लैंड माइंस होंगे और वो उनसे मर जाएंगे। तो तू यहाँ पर पूरे रास्ते में लैंड माइन बिछा दे अर्जुन। हाँ मेरे दोस्त, क्या अच्छा प्लान है तेरा। मैं पूरे रास्ते में लैंड माइंस बिछा देता हूँ। जब वो कमीने इन लैंड माइन से फटकर मरेंगे तो उनकी बॉडी के चितड़े चितड़े उड़ जाएंगे। साले कमीनों के टुकड़े भी नहीं बचेंगे कहीं पर, बहुत बुरी तरीके से मरने वाले हैं। हम दोनों यहाँ पे खड़े होकर उन पर हंसेंगे ताकि वो हमको मारने के लिए आए और हम पर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश करें, और चढ़ाते वक्त ही वो मर जाएंगे। हा हा हा, बहुत अच्छा प्लान है हमारा।
आओ आओ कमीनों, तुम्हारी मौत तुम्हारा इंतजार कर रही है। क्या वहां खड़े खड़े देख रहे हो? हंस मेरे दोस्त ताकि वो और चिढ़ जाए। हा हा हा, आओ ना। अच्छा तो सामने रोड में खड़े होकर हम पर हंस रहे हैं। कुचल दो सालों को, बचने नहीं चाहिए, उड़ा दो सालों को। अरे ये क्या हुआ? अरे ओ! आओ आओ कमीनों, तुम्हारी मौत तुम्हारा इंतजार कर रही है। मर गए। हा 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 हा। कमीनों को ये भी पता नहीं चला यहाँ पर लैंड माइन बिछा रखे हमने। ओ भाई मारे गए सब के सब। हा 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 हा, बदला पूरा हो गया। हा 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 हा, मारे गए कमीने साले कुत्ते के पिल्ले। हा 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 हा। मेरे माँ बाप को और मेरे भाई को मारा था ना इन्होंने, मारे गए कमीने, बहुत बुरी तरीके से लैंड माइन से फटकर मारे गए। हा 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 हा। चलो मेरे दोस्त चलते हैं यहाँ से अब। चलो मर गए साले सबके सब। मेरे माँ बाप और मेरे भाई की मौत का बदला तो पूरा हुआ। चल मेरे दोस्त चलते अब हम यहाँ से। मम्मी पापा आप जहाँ भी रहो बस खुश रहना, और भैया आप भी, आपकी आत्मा को शांति मिले। I hope guys यार आप सभी लोगों को ये सीरीज देखने में बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। तो यार इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care.